अब सारी बाइक्स में आ गई है उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप बीशना करें तो प्रेंस पहले तो आपके मन में यह हो रहा हुगा कि एचो है क्या फ्रेंस एचो का मतलब होता है और टोमटिक हैडलेम ओन रोड सेप्टी को ध्यान में रखते हैं जैनिकर टांसपोर्ट पोरप्रेश्ट अपने इंडिया ने 31 मात से नया रोल्स लागो किया है इसके तहत इंडिया में जितने भी डो विरर्स हैं उसके लिटलाइट अब दिन में भी मौन रहेगी सबसे बड़ी चिंज यहाँ है कि आप चाहे तो भी लाइट को आप नहीं कर पाऊगे क्योंकि बियस टी एंजिन वादी वाइक्स में लाइट को और आप करने का जो बटन होता था अब उसे अटा दिया गया है और उसकी जगह एटमटिक हेडलाइट सिस्टम मतलब सौट में कहों तो एचो सिस्टम लगा दिया जाएगा इसी की तहट एक एपिल से बियस फर मोट लागो करने के सब्बंद में अगर कोई कंपनी ने यहाँ एचो सिस्टम नहीं लगाएग तो उस कंपनी की बाइक का रेजिस्ट्रेशन नहीं किया जाएगा दोस्तो गवर्मेंट का यहाँ रोल्स पॉल्यूशन और रोड सेप्टी से जुड़ा हुआ है अगर देखा जाए तो अगर दिन में भी लाइट ऑन रहेगी तो विजिबियूटी बढ़ेगी लाइट ऑ वाली व्यस्ट्री मोडल की बाइक के उपर जारी किया जाएगा आटियो प्रसासन आर्पे सिंग ने यहाँ रोल्स की पुष्टी करते हुए कहा है कि 31 माद 1270 से पहले बढ़ने वाली बाइक को रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया जाएगा यहाँ रोल्स को ध्यान में रखत हुआ रहा है तो दोस्तों यहाँ रोल्स हमारी सेप्टी के लिए है तो आप जब भी कभी न्यू बाइक्स खरीदने जाओ तो पहले चार्च कर लें कि बाइक में एटर सिस्टम लागों हुआ है या नहीं तो दोस्तों मैं आसा करता हूं कि आपको हमारी यह वीडियो पसं प्लीज उसको लाइक करना ना भूले और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू